नमस्कार, आप सभी का मेरे YouTube channel the knowledge date में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आर्टिफिशियल अप्रेंटिस और एसएसआर यानी कि सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट के पदों पर ज्वाइन इंडियन Navy में आ गई है वैकेंसियां। इस वीडियो में मैं फॉर्म फिलअप के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं। पूरा फॉर्म आपको फिल करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है। मैं यहां पर दिखा दूं कि किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है और लास्ट तक प्रिंट आपको सबमिट कैसे करना है, फॉर्म को कैसे सबमिट करना है। अगर आपने ट्वेल्थ किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ज्वाइन इंडियन Navy की वेबसाइट खुली हुई है, ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट जाकर के इस वेबसाइट पर आप पहुँच सकते हैं। कई सेक्शन यहाँ पर आपको दिखेंगे। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के कॉलम पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन के कॉलम पर क्लिक कर देंगे, आपका रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर ये टैब खुल जाएगा, जहाँ पर दो ऑप्शन दिखाएगा, register with Aadhaar virtual ID या विदाउट आधार। तो दोनों ऑप्शन में से आप रजिस्टर कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, पहला स्टेप इसका यही है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ विदाउट आधार, आप विद आधार भी कर सकते हैं। विद आधार करने के लिए आपको आधार का वर्चुअल आईडी चाहिए, वो आपको आधार के पोर्टल पर जाकर के मिल जाएगा। उसके बाद में मोबाइल आपको यहाँ पर लिंक करना पड़ेगा। यहाँ पर रजिस्टर विदाउट आधार करते हैं और गवर्नमेंट इशूड एक वो आईडी आपको सेलेक्ट करना है, voter ID, driving licence, PAN card, कोई भी चीज़ आप यहाँ पर एक चीज़ सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर पैन कार्ड सेलेक्ट करते हैं और उसका पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल देते हैं। पैन कार्ड का नंबर डाल करके कैप्चा आपको फिल कर देना है। इतनी चीज़ें डालने के बाद में आपको सेव कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर सेव करेंगे ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद आपकी यहाँ पर डिटेल्स मांगेगा, first name, middle name, last name, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भर देना है। तो यहाँ पर फर्स्ट नेम भर देना है आपको, उसके बाद मिडिल नेम है तो भर दीजिए, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर भर देना है, फादर्स नेम यहाँ पर आपको अपना लिख देना है। देखिए यहाँ फादर्स नेम लिख दिया, फादर्स नेम या मदर नेम आप दे सकते हैं, गार्जियन का नेम दे सकते हैं। आपको यहाँ पर फोटो आईडी का नंबर दिया है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, जो कि आपको डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पर देखिए इस टैब पर क्लिक कर लेना है और आपको यहाँ से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेनी है आपको। उसके बाद डोमिसाइल कहाँ का ये आपको बता देना, यानी कि अपना स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आकर के स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। मेल फीमेल जेंडर आपको यहाँ पर बता देना है, मैरिड अनमेरिड आपको यहाँ पर लिख देना है। आइडेंटिफिकेशन मार्क कोई है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि कोई मोल है आप इस इस तरीके से मोल ऑन फेस लिख सकते हैं, या कोई मार्क नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री कर सकते हैं। आइडेंटिफिकेशन मार्क टू यहाँ पर डाल सकते हैं, ऑप्शनल है, नहीं भी डालेंगे तो कोई बात नहीं। एजुकेशन डिटेल आपको सही से डाल लेना है। फाइनल ईयर का एजुकेशन आपको यहाँ पर चाहिए। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग आपको डालना है। आर्टिफिशियल अप्रेंटिस और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट दोनों में ही ट्वेल्थ मांगा हुआ है, तो आप यहाँ पर ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लीजिए। ट्वेल्थ साइंस इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लेना है। एडिशनल क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, अगर कुछ है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो फिर कोई बात नहीं है। यहाँ पर और अगर जो सबसे हाईएस्ट पोस्ट है आपने किया हुआ है तो इस तरीके से उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एडिशनल पोस्ट उसके बाद में आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर ट्वेल्थ है तो आप यहाँ पर ट्वेल्थ ही भर दीजिए। जो भी आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वही चीज़ आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है।
उसके बाद में देखिए अकाउंट डिटेल आपको यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा, ईमेल आईडी और पासवर्ड। यहाँ पर पासवर्ड आपको थोड़ा अलग तरीके का लिखना है, कैसा लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए पासवर्ड में आपका एक कैपिटल कैरेक्टर होना चाहिए, जैसे एक कैपिटल कैरेक्टर, बाकी के स्मॉल कैरेक्टर होने चाहिए और उसके बाद में एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए और न्यूमेरिकल कैरेक्टर होना चाहिए। इस तरीके का आपका कोई पासवर्ड होना चाहिए। इसी तरीके का पासवर्ड आपको बनाना है, जैसा मैंने यहाँ पर आपको नोटपैड पर लिख करके दिखाया है। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद में आपको यहाँ पर कैप्चा को एक बार रिफ्रेश कर लेना है और उसके बाद में फिर से कैप्चा यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा फिल करने के बाद में आपको एग्री टर्म्स एंड कंडीशन कर लेना है और दोनों ही टैब पे आपको एग्री कर लेना है। सारी डिटेल सही से चेक कर लेनी है एक बार फिर से जा करके, सब डिटेल सही से अगर आपकी सही है उसके बाद में आपको सेव के बटन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पर अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है और इंस्ट्रक्शन का जो लिंक है वो ईमेल एड्रेस पर चला गया है। आपको ईमेल एड्रेस पर जा करके उस लिंक को वेरीफाई करना पड़ेगा। देखिए इस तरीके का लिंक आ गया है और click here to confirm your email account ये बो, बोल रहा है यहाँ पर क्लिक करने के लिए। यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया है। देखिए क्लिक करने से ये हमारा अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पर मोबाइल का ओटीपी वेरिफिकेशन होगा। जो ओटीपी आपके मोबाइल पर आया है वो आपको यहाँ पर डाल देना होगा। जो भी ओटीपी आया है यहाँ पर देखिए मैं ओटीपी डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद में आपको यहाँ पर इस टेक्स्ट को एक बार रिफ्रेश कर लेना है और उसके बाद में इसको यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा यहाँ पर भर लेना है, उसके बाद में वेरीफाई के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए वेरीफाई हो जाएगा यहाँ से। ये वेरीफाई होते ही आपके सामने मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा, आपका अकाउंट सक्सेसफुली कंफर्म कर दिया गया है। उसके बाद में आपको करंट स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर कैप्चा फिल कर देना है। देखिए थोड़ा सा टाइम लेगा इस वेबसाइट वेबसाइट में। यहाँ से आपको अपना करंट स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में इस कैप्चा को एक बार रिफ्रेश के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में इसको फिल कर देना है। कैप्चा फिलअप करने के बाद में सेव के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए मैंने सेव के बटन पे क्लिक कर दिया है। देखिए अकाउंट वेरीफाई होने के बाद में आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ में यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। ये कैप्चा आपको एक बार रिफ्रेश कर देना है और आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। जो ईमेल आपने डाला था और जो पासवर्ड आपने बनाया था दोनों आपको यहाँ पर फिल कर देना है और इस कैप्चा को भर करके यहाँ पर लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना है। देखिए अकाउंट लॉगिन होने के बाद आपका डैशबोर्ड यहाँ पर खुल जाएगा। सारी डिटेल्स यहाँ पर लिखी रहेगी। आपको यहाँ पर ट्वेल्थ की अपनी मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कर लेनी है। चलिए मैं करके दिखा देता हूँ। देखिए मार्कशीट यहाँ सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में आपको ट्वेल्थ के मार्क्स यहाँ पर भरने हैं। अगर सीजीपीए था तो सीजीपीए आपको भरना है। कन्वर्जन डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। एक कन्वर्जन डॉक्यूमेंट आपको अपने कॉलेज से लेना है और वहाँ पर इसको अपलोड करना है। अगर मार्क्स है तो आपको ये अपलोड करने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पर मार्क्स भरने हैं। इंग्लिश में कितने आपके मार्क्स थे और कितने आपने ऑब्टेन किए हैं, उसी तरीके से हिंदी में कितने आपके मार्क्स थे और कितने आपने ऑब्टेन किए हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भर लेनी। सारे मार्क्स भर गए हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे। ऑप्शनल सब्जेक्ट में क्या था आपका, यहाँ पर आप भर सकते हैं कि आपने क्या लिया था। इस तरीके से आप नहीं है तो कोई बात नहीं, आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर मार्कशीट रोल नंबर आपको भरना है। मार्कशीट का आपके क्या रोल नंबर था वो आपको फिलअप कर देना है। उसके बाद में स्टेट कंडक्ट एग्जाम कहाँ से आपने पास किया है ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जो भी स्टेट है आपका जहाँ से आपने किया है। बोर्ड किस बोर्ड से आपने किया है, यानी कि यहाँ पर मैं स्टेट यूपी उत्तर प्रदेश किया है तो यहाँ पर यूपी बोर्ड में सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस तरीके से उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया है। टेंथ का डिटेल का सेम है, आपको सीजीपीए का डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा या फिर मार्क्स आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपने से कर सकते हैं। मार्क्स मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ। टोटल मार्क्स आपके कितने थे यहाँ पर आपको बता देना है और ऑब्टेन मार्क्स आपके कितने आपके आए हैं ये चीज़ आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद में परसेंटेज यहाँ पर अपने आप कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। सीरीज आपको मार्कशीट की जो सीरीज है वो आपको यहाँ पर सीरियल नंबर आपको लिख देना है। किस स्टेट से किया है आपको ये चीज़ यहाँ पर आकर के सेलेक्ट कर लेना है, ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। किस बोर्ड से आपने स्टेट, किस स्टेट बोर्ड से किया है ये चीज़ आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक परिषद में यहाँ पर लिख रहा हूँ। उसके बाद में आपको टेंथ की मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कर लेनी है। पीडीएफ होना चाहिए, एक एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर देखिए चूज़ फाइल करता हूँ और आ करके इस तरीके से यहाँ पर सेलेक्ट करके इसको ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद में पासिंग सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो दोनों में ही आप मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। दोनों चीज़ें अपलोड हो गई हैं। एक बार कैप्चा को आपको रिफ्रेश कर लेना है और उस कैप्चा को यहाँ पर फिलअप कर देना है। कैप्चा यहाँ पर भर गया है, आपको सेव कर लेना है। जैसे आप सेव करेंगे अकाउंट आपका सेव हो जाएगा। आगे के टैब पे आपको रिडायरेक्ट कर देगा ये। देखिए आगे की ओर जाएंगे, आपको एड्रेस अपना यहाँ पर लिख लेना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में परमानेंट एड्रेस भी आपको भर लेना है। मैं करके आपको दिखा देता हूँ। एड्रेस भर गया है, सेम एड्रेस अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी सेम है तो इस बटन पे आप क्लिक करेंगे, सेम एड्रेस हो जाएगा। अल्टरनेट मोबाइल नंबर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं है। उसके बाद में पासपोर्ट साइज फोटो आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी, सिग्नेचर सेलेक्ट करना पड़ेगा और प्रूफ ऑफ रेजिडेंस यानी कि डोमिसाइल आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा फोटो आपके सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर भी आपका सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो एक एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और सिर्फ पीडीएफ आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो मैं अपलोड कर देता हूँ सारी चीज़ें। यहाँ पर चूज बटन पर क्लिक करता हूँ, आ करके फोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में सिग्नेचर को भी आ करके यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सारी चीज़ें सेलेक्ट हो गई हैं और रेजिडेंस के प्रूफ को आपको यहाँ पर ला करके सबमिट कर देना है। चूज़ कर लेना है यहाँ से और चूज़ करने के बाद में आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ओपन कर लेना है। सारी चीज़ें देखिए आपकी सेव हो गई हैं। एक बार कैप्चा को रिफ्रेश कर देना है आपको। यहाँ पर कैप्चा के रिफ्रेश के बटन पर आप क्लिक कर दीजिए। देखिए सेव के बटन पर यहाँ पर क्लिक कर दिया है, ये डिटेल सेव हो जाएगी आपकी। देखिए इस तरीके का आपके सामने आ जाएगा डैशबोर्ड कि आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और सारी चीज़ें आ जाएगी। आप चेंज करना चाहते हैं पासवर्ड कर, कुछ एडिट करना चाहते हैं, सब चीज़ें कर सकते हैं आप। उसके बाद में करंट अपॉर्चुनिटी के टैब पे आपको आ जाना है, करंट अपॉर्चुनिटी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही करंट अपॉर्चुनिटी पे आएंगे, सेलर के सेक्शन पे आपको यहाँ पर आर्टिफिशियल अप्रेंटिस और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट दोनों का ही आपको यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। व्यू डिटेल आप यहाँ से जाकर के देख सकते हैं। एप्लीकेशन आपको करना है तो यहाँ पर आप सीधा सीधा एप्लीकेशन पे के लिंक पे आप क्लिक कर देंगे, अप्लाई नाउ के लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये सारे टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएंगी, सबको सही से पढ़ लेना है और यहाँ पर टिक कर देना है, सब पे सही से टिक कर देना है। एडवर्टीजमेंट पढ़ना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर एडवर्टीजमेंट पढ़ सकते हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए सेलर का ये पाँच सौ रुपये है और दो, दो हज़ार 500 वैकेंसी है और, और सेलर की 2000 वैकेंसी है, तो दो टोटल मिला करके 13,231 वैकेंसी है। अप्लाई नाउ के सेक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ के सेक्शन पे क्लिक कर देंगे, अब देखिए आप करंट अपॉर्चुनिटीज़ के सेक्शन में आ गए हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको अपना नाम भरना है, जो भी नाम है आपको बिल्कुल सही सही से भरना है, नाम यहाँ पर भर लेना है। नेशनलिटी सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर भरी रहेगी, सब आपको कुछ भी करना नहीं है, सिर्फ आपको नेम भर लेना है। सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही नेक्स्ट पे आ जाएंगे आप, सारी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। अब इंग्लिश हिंदी मार्क्स सारे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेने हैं, सारे मार्क्स के आप यहाँ पर टिक कर लेना है। उसके बाद में आपको देखिए टिक्ड हो गया है, सारा डिटेल ऑटो ऑटो कैलकुलेट हो चुका है, सब चीज़ें आपको कुछ नहीं करना है, सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। सारी डिटेल आपने पहले ही भर रखी है, सिर्फ आपको सेव एंड नेक्स्ट करते जाना है और फॉर्म आपका पूरी तरीके से सबमिट हो जाएगा। उसके बाद में आपका मिलिट्री रिकॉर्ड पूछेगा कि आप कभी आर्म फोर्स में काम किए हैं, आर्म फोर्स में अभी भी काम कर रहे हैं, एनसीसी का सर्टिफिकेट है, अगर है या तो आपको यस सेलेक्ट करना है, अन्यथा इसको नो ही रहने देना है और सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप कम्युनिकेशन डिटेल का है, सारा डिटेल आपका यहाँ पर भरा हुआ है, कुछ आपको नहीं करना है, सिर्फ सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आप क्लिक कर लीजिए। नेक्स्ट स्टेप आपका मिसलेनियस का है कि ये इस एंट्री को आपने कहाँ से जाना, तो आप कोई एक इसमें सेलेक्ट कर लीजिए, चाहे एम्प्लॉयमेंट नोट या फेसबुक या किस तरीके से कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। किसी ने मोटिवेट किया, मोटिवेट सेल्फ, पेरेंट्स, इस तरीके से आप कर सकते हैं। स्विमिंग आती है या नहीं आती है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, यस या नो कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आती है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो नो कर सकते हैं। सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। उसके बाद अगला टैब डॉक्यूमेंट का है, सारे डॉक्यूमेंट आपने पहले से ही अपलोड कर दिया, twelfth marksheet, tenth marksheet, state का रेजिडेंस का proof, passport size photo, signature, सारी चीज़ें सही से अपलोड हो चुकी है। अगर आप कोई सही से फिर से अपलोड करना चाह सकते हैं तो कर सकते हैं, ऐड मोर कर सकते हैं, नहीं तो सेव एंड नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अगले टैब पर आप यहाँ पर इंडिकेट प्रायोरिटी पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद में देखिए आपसे प्रायोरिटी पूछ रहा है कि आर्टिफिशियल अप्रेंटिस या एसएसआर, आप क्या would you like to consider artificer apprentice, yes कर सकते हैं। और would you like to artificer apprentice के सबमरीन स्पेशलाइजेशन यस या नो करना चाहते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। एसएसआर के लिए आप यस या नो करना चाहते हैं, यस कर सकते हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे आप क्लिक कर सकते हैं। देखिए फॉर्म आपका लगभग पूरा भर चुका है, अब सिर्फ आपको सबमिट करना है। पूरा देखिए पर्सनल डिटेल आ गया है, education detail, military record, communication, सारी चीज़ें आपकी सही से आ चुकी है। आपको किसी चीज़ को एडिट करना है कर सकते हैं, नहीं तो सबमिट आप एप्लीकेशन कर सकते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन का टैब है, इसी टैब पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर टैब पर क्लिक करेंगे पूछेगा आप एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए श्योर हैं, यस या नो पे आप क्लिक कर सकते हैं, यस पे आपको क्लिक कर देना है। फॉर्म आपका देखिए पूरी तरीके से सबमिट हो गया, एप्लीकेशन नंबर भी आ गया है, सारी चीज़ें आ गई हैं। You can use this number of your application status, यहाँ से आप एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं, फॉर्म भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ। देखिए टैब पर मैंने क्लिक कर दिया है।
फॉर्म देखिए आपका डाउनलोड हो गया है, पूरा फॉर्म यहाँ से जा करके आप देख सकते हैं। फॉर्म आपका पूरी तरीके से सबमिट हो गया है, डाउनलोड भी हो गया है। इस टैब पर आकर के आप यहाँ से स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। क्लिक here पे जा करके आप स्टेटस देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका सबमिटेड में दिखा रहा है, आपका एप्लीकेशन नंबर दिखा रहा है, टाइटल दिखा रहा है, सबमिटेड डेट दिखा रहा है। यहाँ से व्यू भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये पूरा फॉर्म फिलअप का मैंने आपको बताया। कैसा लगा है वीडियो, वीडियो पे कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ इस जानकारी को शेयर कर दीजिए।